तो सबसे पहले तो सभी प्रिय मित्रों का Study8home परिवार में आपका हार्दिक स्वागत है। और Study8home भारत का माना जाने वाला सबसे बड़ा जो ड्राइवर एग्जाम फील्ड में जो सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है और आप इससे जुड़े हुए हैं तो बहुत खुशी की बात है और आप सभी को इसके लिए बधाई। और आपका जो टारगेट है आप उसके लिए अच्छी सी मेहनत कर रहे होंगे उम्मीद करता हूँ, और आगे भी आप ऐसे ही लगातार बढ़ते रहें और आपका जो टारगेट है उसको अचीव करने में हम आपका किस प्रकार से मदद कर सकते हैं आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। हालांकि Study8home है वो हमेशा से स्टूडेंट्स के प्रति समर्पित रहा है और हमेशा कुछ अच्छा कुछ नया और यहाँ पर आपको सिखाने का प्रयास हम करते हैं और करते रहेंगे, और अगर आपका साथ रहा तो। दोस्तों ये सेशन आपको अगर समझ में आए और अच्छा लगे तो इस सेशन को आप लाइक और शेयर कर सकते हैं। शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की, क्योंकि ये जो सीरीज चल रही है इसमें हम फटाफट प्रश्नों को करते हैं, कम समय में अधिक जानकारी और कम समय में अधिक ज्ञान सीखने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, डीजल इंजन में ईंधन खपत का कारण क्या है? जो डीजल इंजन होता है इसमें ईंधन खपत का कारण पूछा है। थोड़ा सा मैं इसमें कलर चेंज कर लेता हूँ, चलो ठीक है। तो यहाँ पर पिस्टन रिंग खराब होना, तेल का उच्च स्तर, टैंक में ईंधन का स्तर अधिक है, उच्च कंप्रेसर दबाव। डीजल इंजन में उच्च ईंधन खपत क्यों होती है? तो आप सभी को पता होगा कि जब सिलेंडर होता है, सिलेंडर के अंदर पिस्टन होता है और यहाँ पर कंप्रेसर बनता है, यहाँ पे कंप्रेशन होता है किसका? हवा का। अब यहाँ पे पिस्टन पिने होती है और ये पिस्टन इस कंप्रेशन जो दबाव होता है इसको नीचे आने से रोकती है। तो अगर पिस्टन रिंग अगर खराब हो जाती है तो ये कंप्रेशन नीचे लीक होगा, वो लीक होने से उचित कंप्रेशन नहीं बन पाएगा और यहाँ पर ईंधन की खपत ज़्यादा होगी। तो ऑप्शन नंबर एक का जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। प्रश्न दो है, डेंसो सिक्स ऑयल कहाँ प्रयोग होता है? तो डेंसो सिक्स ऑयल होता है वो एसी के कंप्रेसर में ऑयल प्रयोग में आता है। ब्रेक के लिए डोट थ्री या फोर ग्रेड का ऑयल आता है। इंजन ऑयल के लिए पंद्रह डब्ल्यू चालीस ग्रेड का ऑयल आता है। ठीक है, तो यहाँ पर इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। प्रश्न संख्या तीन है, हाइड्रोप्लेन की स्थिति कब उत्पन्न होती है? हाइड्रोप्लेन की स्थिति है वो अत्यधिक बरसात के मौसम में यहाँ पर उत्पन्न होती है। ठीक है, जब हाइड्रोप्लेन की स्थिति तब होती है जब गाड़ी फिसलने लगती है और गाड़ी में जब आप अंदर बैठे रहते हैं तो भाप बनती है, चारों ओर जो आपके मिरर हैं, दरवाजे हैं, वहाँ पे जो पानी ही पानी हो जाता है वाष्प के कारण। वाहन में एयरबैग सिस्टम और सीट बेल्ट का होना क्यों आवश्यक होता है? आप सभी को पता है कि चालक और यात्री के बचाव के लिए गाड़ी में एक तो एयरबैग सिस्टम होता है और यहाँ पर एक सीट बेल्ट होता है। सीट बेल्ट की बात कर लेता हूं मैं, तो सीट बेल्ट का जो उल्लेख है धारा 128 में किया गया है। धारा 128 के पालन नहीं करने पर यहाँ पर सीट बेल्ट का जो उल्लेख है, यहाँ पर धारा एक सौ चौरानवे की जो धारा है, यहाँ पे बी, धारा एक सौ चौरानवे बी, इसमें सीट बेल्ट का उल्लेख किया गया है और पालन नहीं करने पर 1000 के जुर्माने का प्रावधान भी यहाँ पर किया गया है। तो सीट बेल्ट आप अवश्य लगाएं। सीट बेल्ट का उल्लेख करते समय मैं आपको बताना चाहूंगा, कोई भी गाड़ी है जिसमें आप सामने मुंह करके गाड़ी में बैठते हैं, सिवाय आप यहां पर जो इस, जो मंजिली गाड़ी स्टेज करी जो वाहन को छोड़ के, स्टेज कैरिज वाहन को छोड़ के सामने मुंह करके आप अगर आप बैठते हैं उन सभी गाड़ियों में आपका सीट बेल्ट लगा होना जरूरी है। मुंह सामने हो और स्टेज कैरिज गाड़ी को छोड़कर आप किसी दूसरी गाड़ी में बैठे हैं तो सीट बेल्ट होना चाहिए। तो यहां पर यह है कि ऑप्शन नंबर सी, चालक और यात्री के बचाव के लिए सीट बेल्ट है प्रयोग किया जाता है। लुब्रिकेशन के कारण नहीं होती है। लुब्रिकेशन कहते हैं ऑयल को, और इसका काम होता है यहां पर चिकनाई प्रदान करना। तो ये चिकनाई प्रदान करेगा तो इसमें घर्षण नहीं होगा, घिसावट नहीं होगी। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय ड्राइविंग लाइसेंस की वैधता क्या होती है? आप सभी को पता है इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस नहीं होता। पहली बात तो ये नाम यहाँ पर गलत है, लाइसेंस नहीं होता, ये परमिट होता है। इसको आईडीपी के नाम से जाना जाता है, यानी कि इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट, और इसकी वैलिडिटी एक साल वैसे माना जाती है। लेकिन अगर आपका लाइसेंस इससे पहले समाप्त हो रहा है, आपका जो पहले का जो डीएल है वो अगर इससे पहले समाप्त हो रहा है तो आपका आईडीपी भी पहले समाप्त हो जाएगा। यहां पर एक साल या लाइसेंस की अवधि समाप्ति, इनमें से जो भी पहले होगा वहां तक आपका आईडीपी वैलिड होगा। आईडीपी की पूरी फॉर्म, पूरा नाम पूछे तो इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट, न कि आईडीएल। आईडीएल लाइसेंस नहीं होता, ये लाइसेंस की जगह परमिट नाम होता है, ठीक है। तो आप इस बात को समझ गए होंगे, मैं उम्मीद करता हूं। प्रश्न संख्या सात। दोस्तों अगर ये क्लास समझ में आ रही है, मजा आ रहा है, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, उससे हमें मजा आता है और हमें मोटिवेशन मिलता है और हम अगली क्लास को और भी बेहतर करने में हमें जोश मिलता है, हमें जुनून यहाँ पे जगाना पड़ता है आपके कमेंट को देख के, और हम और भी अच्छा आपको पढ़ाते हैं। दो या दो से अधिक एक्सल वाले ट्रांसपोर्ट व्हीकल के ठोस फ्रेम की संपूर्ण लंबाई मोटर व्हीकल रूल के अनुसार क्या हो सकती है? तो यहां पर आप सभी को पता होगा 12 मीटर जो है आपकी ये लंबाई हो सकती है, 12 मीटर का रूल है, ठीक है। तो अगले प्रश्न पे चलते हैं। टायर के एक साइड से घिसने का मुख्य कारण क्या होता है? अनुचित केम्बर, अनुचित कास्टर, अधिक हवा का दबाव और यहां पर कम हवा का दबाव। कास्टर का नाम याद रखना हमेशा। कास्ट जो होती है, कास्ट यानी जाति, और कास्ट में घमंड होता है। कास्ट के लोग होते हैं वो किंग होते हैं, और किंग पिन होती है ना, वो स्टीयरिंग से संबंधित होती है, स्टीयरिंग से संबंधित। तो आप पहियों से संबंधित पूछते तो ये तो होगा ही नहीं, ठीक है। अब बात आई यहां पर अनुचित केम्बर, कम हवा का दबाव, अधिक हवा का दबाव। तो यहां पर जो अनुचित केम्बर होगा तो टायर एक साइड से घिसेगा। ये माना कि टायर है तो ये एक साइड से घिस जाता है, इधर से नहीं घिसता, तो इसे अनुचित केम्बर के कारण घिसना कहा जाता है, ठीक है। अनुचित केम्बर होगा। अब ये केम्बर क्या होता है? केम्बर आपके पहिए बाहर से देखने पर ये आपकी एक्सल है, ये दूरी और ये नीचे की दूरी, इनमें अंतर होता है। यानी पहिए ऊपर से देखने पर बाहर की ओर झुकाव या अंदर की ओर जो झुकाव होता है वो केम्बर होता है। तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा।
इंजन ऑयल भरने वाला भाग कहलाता है, कहाँ क्या कहलाता है? Oil tank, oil sump, oil gun, oil storage. तो यहाँ पर ऑयल संप कहलाता है, इसे ऑयल चैम्बर के नाम से भी जानते हैं। और ऑयल जो है संप हो गया, ऑयल पेन भी बोलते हैं, ऑयल पेन, ठीक है। तो ये तीन नाम इसके होते हैं। अगले प्रश्न पे चलते हैं। एक मोटर वाहन जिसे अर्ध ट्रेलर जुड़ा है कहलाता है अर्ध ट्रेलर। ट्रेलर या अर्ध ट्रेलर जिससे जुड़ा होगा वो यहां पर यौगिक वाहन कहलाएगा, आर्टिकुलेटेड व्हीकल, आर्टिकुलेटेड व्हीकल, ठीक है, आर्टिकुलेटेड व्हीकल। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। एक वाहन के एक्सल के सापेक्ष उससे जुड़े गए पहियों द्वारा संचरित कुल भार जो उस पृष्ठ पर लगता है जिस पर वाहन रहता है, एक्सल भार कहलाता है। क्या कहलाता है? दो पहिए, इनसे एक्सल जुड़ी है, इस एक्सल पर जो भार होगा वो इन पहियों पर होगा, तो ये जो भार होगा वो एक एक्सल भार कहलाएगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सक्षम प्राधिकारी द्वारा जारी किया जाने वाला वह प्रमाण पत्र जो कि एक मोटर वाहन अध्याय चार के प्रावधानों के अनुसार समुचित रूप से पंजीकृत होकर सड़क पर चलाने के लिए लाइसेंस प्रदान करता है। अध्याय यहाँ पर चैप्टर, चैप्टर फोर की बात करते हैं तो ये आरसी से संबंधित है, तो पंजीकरण प्रमाण पत्र यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेरह, मील पत्थर के संबंध में गलत कथन आपको बताना है। नेशनल हाईवे किनारे पीले रंग के पत्थर पर सफेद रंग में अंक व अक्षर होते हैं। पीले पर सफेद आपको यहां पर पूछा गया है, तो यहां पर पीले पे सफेद नहीं, पीले और सफेद रंग में अंक जो अंक अक्षर होते हैं वो ब्लैक कलर में होते हैं, तो ये ऑप्शन नंबर एक ही गलत हो जाएगा। स्टेट हाईवे यहां पर हरे रंग के पत्थर पर काले रंग में अंक व अक्षर ठीक है। जिला सड़क पर नीले व काले रंग के पत्थर पर काले रंग में अंक व अक्षर। ग्रामीण सड़कें गुलाबी या ऑरेंज रंग के पत्थर पर काले रंग में अंक व अक्षर होते हैं। तो यहाँ पर ये तीनों ही सही है, लेकिन नेशनल हाईवे पर यहाँ पर ऊपर से पीला होता है, नीचे व्हाइट और व्हाइट के ऊपर ब्लैक होते हैं, यहाँ पे सफेद कर रखा है, ठीक है, तो यहाँ पर यह हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। हेडलाइट में रिफ्लेक्टर किसका बना होता है? एल्यूमिनियम, तांबा, पीतल, सभी। तो यहाँ पर रिफ्लेक्टर एल्यूमिनियम मेटल का बना होता है। हेडलाइट में जो, जो मतलब कि बल्ब होता है, हेलोजन बल्ब मोस्टली आजकल काम में लेते हैं। ये कितने वाट का होता है? तो लगभग पंद्रह वाट का होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वो वोल्ट पूछे तो बारह वोल्टेज का होता है। इसके अलावा हेडलाइट में जो आपका दर्पण होता है वो अवतल दर्पण होता है, अवतल दर्पण, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। प्रश्न पंद्रह है, शराब पीकर गाड़ी चलाने पर दूसरी बार के लिए अपराध निम्न अनुसार आपको जुर्माना देना पड़ता है। दूसरी बार है, पहली धारा एक सौ पिचासी इसमें लागू की जाती है और इसके अकॉर्डिंग पहली बार में दस हजार है, दूसरी बार में पंद्रह हजार और एक वर्ष का यहाँ पर, सॉरी दो वर्ष का यहाँ पर कैद का प्रावधान यहाँ पर किया गया है। तो पंद्रह हजार और दो वर्ष की जेल का प्रावधान दूसरी बार अगर आप शराब पीकर पकड़े जाते हैं तो यहाँ पर आपके ऊपर जुर्माना लगता है।
अगला प्रश्न है, खाली स्थान का अर्थ है किसी वाहन के संबंध में वाहन का कुल भार और प्रमाणित भार और उस वाहन के लिए अनुमत अनुसार पंजीकरण प्राधिकारी द्वारा पंजीकृत जो वजन होता है वो वजन क्या कहलाता है? सकल वाहन भार, जिसे हम ग्रोस व्हीकल वेट के नाम से जानते हैं, GVW। GVW क्या है? वाहन का कुल भार और प्रमाणित भार जो होता है वो GVW होता है, ग्रोस व्हीकल वेट होता है। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। सड़क किनारे पर डबल पीली रेखा का मतलब होता है, सड़क के किनारे डबल पीली रेखा है तो यहां पर इसका मतलब होता है नो पार्किंग नो स्टैंडिंग, यान न तो रोकें न पार्क करें। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। वहीं अगर किनारे पर व्हाइट दो लाइनें होती है, व्हाइट होती है तो इनका अर्थ बदल जाता है, और व्हाइट लाइनें जो होती है इनका मतलब होता है कि सड़क की जो है यहां पर सड़क की जो लिमिट है उसको दर्शाती है, और येलो लाइन है वो यहां पर क्या दर्शाती है? पार्किंग और स्टैंडिंग को। अगले प्रश्न पे चलते हैं। किसी शारीरिक दोष या दिव्यांगता से पीड़ित व्यक्ति हेतु विशेष रूप से डिजाइन किए गए और बनाए गए वाहन जो मात्र अनुकूलित ना हो और केवल उन्हीं के द्वारा या उनके हेतु प्रयोग किए जाते हैं, किन के लिए? दिव्यांग व्यक्तियों के लिए। तो ऐसा जो व्हीकल होगा वो क्या उसको हम कहेंगे? अनुकूलित यान या रूपांतरित यान। यहां पर इसको हम क्या कह सकते हैं? अनुकूलित यान या रूपांतरित यान। इनवैलिड वाहक, यहां पर यह भी सही हो सकता है ये पहले के रूप में, लेकिन वर्तमान में इसका नाम है वो रूपांतरित यान, इसका नाम रखा गया है। ठीक है, तो यहां पर रूपांतरित यान या अनुकूलित यान यहां पर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। कोई दोस्तों यहां पर मैं बताना चाहूंगा इस प्रश्न में जो है विकलांग व्यक्तियों के लिए, शारीरिक दोष या दिव्यांगता से पीड़ित व्यक्तियों के लिए जो वाहन होता है वो एक इनवैलिड कैरिज या एक मतलब क्या कह सकते हैं कि अविधिमान्य, अविधिमान्य वाहक भी कह सकते हैं, इनवैलिड भी इसका नाम हो सकता है। लेकिन इस नाम को अब 2019 के बाद में परिवर्तन कर दिया गया है। पहले इसको इनवैलिड वाहन भी कहा जाता था। प्रश्न 19 है, कोई सामान वाहक जिसका सकल भार या एक ट्रैक्टर या एक रोड रोलर जिनमें से किसी का भी बिना लदान का भार 12,000 किलोग्राम से अधिक होता है तो वो कहलाता है भारी माल वाहन। क्या कहलाता है? भारी माल वाहन। यहां पर आप सभी को पता है 7,500 से कम अगर वजन है तो वो एक एलएमवी मोटर व्हीकल कहलाता है। 7.5 से लेकर 12 के बीच में है तो वो मध्यम जो है एमएमवी कहलाता है। 12 से अधिक है, अधिक है तो यहां पर वो एचएमवी कहलाता है, हैवी मोटर व्हीकल। ठीक है, तो ये तीनों का याद रखना आपको। मोटर वाहन अधिनियम के अनुसार वह वाहन जिसमें 6 से अधिक परंतु चालक सहित अधिकतम 12 यात्री बैठने की अनुमति होती है कहलाता है, क्या कहलाता है? मैक्सी कैब कहलाता है। मोटर कैब में 6 प्लस ड्राइवर बैठ सकते हैं, ठीक है, और इस मैक्सी कैब में 6 से अधिक और 12 तक यात्री बैठ सकते हैं।
एक मोटर वाहन जो चालक के अतिरिक्त छह से अधिक व्यक्तियों को ले जाने के लिए बनाया या अनुकूलित किया जाता है और जो मालिक की ओर से किराया या रिवॉर्ड के अतिरिक्त उसके व्यापार या कारोबार से संबंधित व्यक्तियों को लाने ले जाने हेतु प्रयुक्त होता है। एक यहाँ पर व्यापार की बात आई है, कारोबार की बात आई है, तो यहाँ पर आप सभी को पता है छह से अधिक व्यक्ति है और व्यापार या किराया या रिवॉर्ड के अतिरिक्त की बात है, मतलब कि आप किराए पर या रिवॉर्ड में नहीं जाते हैं, ठीक है। तो यहां पर आप व्यापार या कारोबार में काम ले रहे हैं तो एक वो प्राइवेट सर्विस व्हीकल कहलाता है, ऑप्शन नंबर एक हो जाता है, प्राइवेट सर्विस व्हीकल पीएसवी कहलाता है यहाँ पे ना। तो यहां पर आपको ध्यान देना है private service vehicle, option number एक। मोटर वाहन अधिनियम संशोधन 2019 के अनुसार किस धारा को पहली बार जोड़ा गया? एक सौ सतहत्तर पहले से है, एक सौ बयासी बी पहले से है, और सॉरी एक सौ बयासी बी है, यहाँ पर एक सौ बानवे ए है, ये पहले से है, और उपरोक्त सभी भी नहीं होगा, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। धारा एक सौ बयासी बी है वो यहाँ पर 2019 में किस धारा को पहली बार जोड़ा गया है? धारा एक सौ बयासी बी को जोड़ा गया है। प्रश्न संख्या तेईस है, एक अनुबंध वाहक जो विनिर्दिष्टताओं के अनुसार बनाया या अनुकूलित है और सुसज्जित या अनुरक्षित किया जाता है तो वो कहलाता है। यानी आप सभी को ये ध्यान देना है यहां पर कि कोई एक ऐसा वाहन जो अनुबंध वाहक है, कॉन्ट्रैक्ट कैरिज है, तो यहां पर कॉन्ट्रैक्ट कैरिज कौन होता है? कॉन्ट्रैक्ट पर किसको लेते हैं हम? पर्यटक वाहन को। तो पर्यटक वाहक ऑप्शन नंबर डी इसका जवाब हो जाएगा। सुसज्जित या अनुरक्षित है किसके अकॉर्डिंग? यहां पर विनिर्दिष्टताओं के जो नियम बनाए गए हैं उनके अकॉर्डिंग। भारी मोटर वाहनों को तेज गति से अधिक गति पर चलाने पर जुर्माना देय होता है। आप सभी को पता है कि यहाँ पर एचएमवी जो गाड़ियां होती है, ट्रक होती है जिसे, तो उसकी मैक्सिमम स्पीड 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से इसकी बंदी होती है। जो गति होती है, गति का उल्लेख जो होता है धारा 112 में किया गया है। उल्लंघन करते हैं तो धारा एक सौ तिरासी लागू होती है। और धारा एक सौ तिरासी का जो जुर्माना है यहाँ पर एलएमवी और एचएमवी के लिए अलग है। एलएमवी के लिए यहाँ पर एक हज़ार से दो हज़ार का है, एक हज़ार से दो हज़ार का है। और एचएमवी के लिए एचएमवी के लिए यहाँ पर 2000 से 4000 तक का जुर्माना है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर भारी मोटर वाहन की बात हुई है तो भारी मोटर वाहन में 2000 से 4000 जुर्माना हो जाता है। प्रश्न संख्या 25 है, 50 सीसी से कम इंजन धारिता वाली एक मोटरसाइकिल एक सार्वजनिक क्षेत्र में चलाने की अनुमति व्यक्ति को खालिस्तान की आयु के बाद प्राप्त होती है। 50 सीसी से कम है, 50 सीसी से कम की बात आ जाए, बिना गियर की बात आ जाए, बिना गियर, दोनों ही शब्दों में यहां पर आपको 16 वर्ष पे टिक करना है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। मोटर कार शब्द आते ही 18 करना है। धारा 18 के प्रावधानों के अधीन एक व्यक्ति को एक परिवहन वाहन किसी सार्वजनिक स्थान में खाली स्थान की आयु प्राप्त करने के बाद चलाना चाहिए। धारा 18 के प्रावधानों के अधीन एक व्यक्ति को परिवहन वाहन कब चलाना चाहिए? जब उसकी उम्र 20 वर्ष हो जाती है। 20 वर्ष की उम्र प्लस आपके पास में अगर संबंधित कैटेगरी का लाइसेंस है तो ही आप वाहन है वो चला सकते हैं, इस उम्र से पहले नहीं।
तो परिवहन वाहन के लिए आयु 20 वर्ष हो जाएगी। एक मोटर वाहन अधिनियम की किस धारा के तहत एक चालक के पास लाइसेंस होना आवश्यक है? तो लाइसेंस के डीएल की नीड, डीएल नीड की बात करते हैं तो आवश्यकता की बात करते हैं धारा 3। धारा 4 है वो एज लिमिट के बारे में उल्लेख करती है। धारा 5 है वो यहाँ पर धारा 3 और 4 मालिक की जिम्मेदारी निर्धारित करती है कि कोई मालिक ध्यान रखेगा जो धारा 3 और 4 का उल्लंघन करता है ऐसा व्यक्ति गाड़ी नहीं चलाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर मालिक की जिम्मेदारी होती है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जवाब हो जाएगा भाई लाइसेंस होना आवश्यक है, ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा नीड। किसी व्यक्ति को एक परिवहन वाहन चलाने का अध्येता लाइसेंस तब तक नहीं दिया जाता जब तक उसके पास कम से कम खाली स्थान तक एक हल्का मोटर वाहन चलाने का लाइसेंस न हो। यहां पर आपको ध्यान देना है कि भी धारा जो आपकी 7 है, धारा धारा 7 है, कुछ परिस्थितियों में लाइसेंस को ग्रहण करने पर प्रतिबंधता या निबंधन। तो यहां पर धारा 7 कहती है आपके पास में अगर आपकी उम्र 20 न हो, 20 प्लस न है, प्लस आपके पास में एलएमवी 1 साल का नहीं हुआ है, तो आप यहां पर हेवी लाइसेंस नहीं प्राप्त कर पाओगे। तो यहां पर कम से कम 1 वर्ष का आपके पास में एलएमवी लाइसेंस पुराना होना चाहिए, प्लस में 20 वर्ष की उम्र है तो ही आप परिवहन वाहन चलाने का जो लाइसेंस है उसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। प्रश्न 19 है, वाहन पंजीकरण को रिन्यू करवाने के लिए कौन सा फॉर्म भरकर देना होता है? आरसी को रिन्यू करने के लिए फॉर्म 25 भरते हैं, 26 भरते हैं। डुप्लीकेट आरसी अगर आप लेना चाहते हैं, डुप्लीकेट, ठीक है, 20 में new RC apply, new RC apply, ठीक है। यहां पर फॉर्म जो 9 है वो पहले यहां पर डीएल रिन्यू का था, डीएल रिन्यू का था, प्रेजेंट में ये नहीं है, ठीक है। तो इस बात को भी आपको ध्यान देना है, प्रेजेंट में डीएल रिन्यू का फॉर्म संख्या 9 की जगह 2 आ गया है। प्रश्न संख्या 30 आपके सामने है, निजी वाहनों के लिए प्रथम बार नया वाहन खरीदने पर फिटनेस प्रमाण पत्र कितने वर्ष के लिए जारी किया जाता है? निजी यानी कि प्राइवेट वाहन है, पहली बार आप खरीद रहे हैं, फिटनेस प्रमाण पत्र आप सभी को पता है कि प्राइवेट जो व्हीकल होता है इनकी आरसी, फिटनेस और टैक्स तीनों ही चीजें 15 वर्ष के लिए जारी की जाती है, ठीक है। तो यहां पर आपको ध्यान देना है 15 वर्ष, ऑप्शन नंबर डी इसका जवाब सही हो जाएगा। बात करते हैं फिटनेस की, और फिटनेस की बात करते हैं यहां पर कॉमर्शियल व्हीकल की सीवी, तो यहां पर शुरू के 8 वर्षों तक 2 वर्ष के लिए जारी किया जाता है और 8 वर्ष बाद प्रत्येक 1 साल के लिए फिटनेस है वो जारी किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहां पर हो जाएगा डी आंसर। तो अगले प्रश्न पे चलते हैं, किसी चौराहे पर उसे खाली करने हेतु कौन से रंग में संकेत दिया जाता है? खाली करने हेतु अगर चौराहे को खाली करना होता है तो कौन से रंग में संकेत देते हैं? पीले रंग में। पीला रंग का मतलब होता है चौराहा खाली करें या स्टॉप रेखा से पहले गाड़ी को रोकें। खाली करने का मतलब है जो स्टॉप रेखा को पार कर चुके व्हीकल है उन वाहनों को खाली करने का संकेत है वहां पर दिया जाता है। प्रश्न 32 है, अनिवार्य संकेत के संबंध में गलत बताना है। गलत लाल सर्कल में बने होते हैं अनिवार्य संकेत जो होते हैं, और ठीक है, हो सकते हैं। आदेशात्मक संकेत का पालन करना अनिवार्य होता है, यह भी एक अनिवार्य संकेत है। गिव वे संकेत सड़क पर मार्ग प्रदान करने का संकेत है, यह भी ठीक है। बिना फाटक वाला रेलवे संकेत आदेश देता है कि नियमों का पालन करते हुए सड़क पार करें। बिना फाटक वाला रेलवे संकेत जो होता है वो यहाँ पर एक तो चेतावनी संकेत है, अनिवार्य संकेत नहीं है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर जो एक अनगार्डेड रेलवे क्रॉसिंग का संकेत होता है उसमें ट्रेन दिखती है त्रिभुज में सीधी, न कि फाटक, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। खालिस्तान की आयु से कम का कोई व्यक्ति किसी सार्वजनिक स्थान पर एक मोटर वाहन नहीं चला सकता। मोटर वाहन की बात है, केवल मोटर वाहन की बात आए तो मोटर व्हीकल को चलाने के लिए 18 वर्ष की उम्र चाहिए, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सार्वजनिक स्थान पर एक ट्रांसपोर्ट व्हीकल चलाने की बात आए तो यहां पर 20 वर्ष हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। ये दिया गया जो संकेत वो क्या इंडिकेट कर रहा है, यहां पर ये अनिवार्य दायां मोड़, यहां पर ये कह रहा है कि आपको अनिवार्य रूप से दायां मोड़ लेना है। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। ये संकेत क्या कर रहा है, हॉर्न है और अभी ये ब्लू सर्कल में है, तो यहां पर ये कह रहा है कि अनिवार्य ध्वनि सहित हॉर्न, आपको यहां पर हॉर्न का प्रयोग करना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। प्रश्न संख्या 36 है, ये एक बैरियर है और बैरियर के बारे में बता रहा है, मतलब आगे बाधा है या आगे बैरियर अहेड, बैरियर अहेड हो जाएगा। प्रश्न सैंतीस है, यहाँ पर एक सीधी सड़क है और साइड में भी सड़क है, मतलब कि इसका मतलब है बगल में दाएं सड़क है, राइट में है ना, ये राइट में है तो राइट मतलब दाएं और बगल में दाएं सड़क हो जाएगा, साइड रोड की बात हो रही है। यहाँ पे एक त्रिभुज या क्रॉस का चिन्ह है, मतलब चौराहे का संकेत है, और ये क्या है, एक काट या क्रॉस सड़क का संकेत यहाँ पे देता है। प्रश्न उनचालीस है, वाहन जब्तीकरण के बारे में आप क्या जानते हैं? वाहन जब्त कब कर दिया जाता है? जुर्माना वसूल करने वाली एजेंसी द्वारा वाहन जब्त करना, उसे हम वाहन जब्तीकरण के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न चालीस है, इंजन के शीतलक यानी कि कूलेंट के तापमान को मापने के लिए किस घटक का उपयोग किया जाता है? तो इंजन के शीतलक यानी कि कूलेंट के तापमान को मापने के लिए यहां पर थर्मिस्टर का प्रयोग किया जाता है। थर्मिस्टर है वो यहां पर शीतलक यानी कि कूलेंट का टेम्परेचर मापने का काम करता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। डायोड दोस्तों यहां पर बैटरी से संबंधित है, ठीक है, ओके, अगले प्रश्न पे चलते हैं। हाईवे हाइप्नोसिस क्या होता है? हाईवे हाइप्नोसिस होता है सड़क पर यात्रा करते समय नींद लेना या ऊंघाई लेना या नींद की झपकी लेना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हाईवे हाइप्नोसिस। अल्टरनेटर का उद्देश्य होता है, अल्टरनेटर और एक डायनेमो, डायनेमो होता है जो केवल हाई स्पीड पे काम करता है, डायनेमो हाई स्पीड पे और अल्टरनेटर लो एंड हाई दोनों में। तो यहाँ पर जो अल्टरनेटर होगा वो यहाँ पर हाई या लो आरपीएम पर अधिक इलेक्ट्रिसिटी बनाने का उद्देश्य अल्टरनेटर का होता है। प्रश्न संख्या तैंतालीस है, हाइड्रोलिक चलित क्लच का क्या लाभ होता है? हाइड्रोलिक का मतलब है कि आपकी पावर क्लच जो होती है, पावर क्लच जो कि ऑयल से power clutch, C L U T C H, power clutch जो कि ऑयल से चलती है उसकी यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है पेडल बल द्रव्य की सहायता से ट्रांसमिट होती है। पेडल जो है वो किस माध्यम से दबता है? बल द्रव्य। बल क्या होता है? ऑयल होता है, और बल के दबाव से ही जो क्लच है वो दबती है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, स्टार्टर मोटर कहाँ लगी होती है? तो इंजन के आगे, इंजन के पीछे, इंजन के ऊपर, नीचे। तो यहाँ पर पीछे लगी होती है। कहाँ पर? इंजन के पीछे। ये जो इंजन है, यहाँ पर इंजन शाफ्ट है, ये इसका रियर एंड है, ये फ्रंट एंड है। तो यहाँ पर जो रियर एंड है, यहाँ पर आपका क्या फ्लाईव्हील लगता है और फ्लाईव्हील के ऊपर ही क्लच असेंबली फिट रहती है। ये इसका फ्रंट एंड है, फ्रंट एंड के ऊपर पुली रहती है और पुली के माध्यम से रेडिएटर फैन वगैरह है, वाटर बॉडी है, इस प्रकार की चीजें जुड़ी रहती है। यहाँ पर इस प्रश्न का जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगले प्रश्न पे चलते हैं, वाइब्रेशन डैम्पर का क्या काम होता है? आपका ये इंजन है, इंजन में ये क्रैंकशाफ्ट है, उस क्रैंकशाफ्ट में यहाँ पर फ्लाईव्हील है, यहाँ पर वाइब्रेशन डैम्पर होता है जो इसके कंपन को कम करने का काम करता है। किसके कंपन को? इंजन शाफ्ट के कंपन को। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जवाब हो जाएगा क्रैंकशाफ्ट को झटकों से बचाने के लिए, क्रैंकशाफ्ट को झटकों या कंपन से बचाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? वाइब्रेशन डैम्पर का प्रयोग करते हैं। अगले प्रश्न पे चलते हैं, एयर कूल्ड इंजन में सिलेंडर के बाहर बनी पत्तियां क्या कहलाती है? इंजन दो प्रकार के होते हैं, एक वाटर कूल्ड होता है, एक जो है एयर कूल्ड होता है। जो हवा से ठंडा होने वाला इंजन होता है ना, उसमें फिन्स होती है, और जो पानी से होता है उसमें क्या होता है? वाटर जैकेट होते हैं, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा अंतर इसमें करना है। प्रश्न संख्या सैंतालीस है, डोट थ्री ग्रेड होता है किसका? इंजन का, संचारण ईंधन का, ब्रेक द्रव्य का, स्वचालित संचारण द्रव्य का। तो ब्रेक द्रव्य का यहाँ पर डोट थ्री ग्रेड होता है, ठीक है। तो इंजन ऑयल का जो ग्रेड होता है आपको मैंने अभी भी बताया था पंद्रह डब्ल्यू चालीस होता है। संचारण तन ईंधन का मतलब कि ट्रांसमिशन सिस्टम का, तो इसमें अस्सी डब्ल्यू नब्बे होता है, ठीक है। और स्वचालित संचारण द्रव्य, इसमें ये गियर ऑयल की बात हो रही है, तो इसमें भी अस्सी डब्ल्यू पिचासी का इस्तेमाल किया जाता है। ब्रेक द्रव्य में डोट थ्री प्रकार का जो या फोर प्रकार का जो ये जो ऑयल हो काम में आता है। किसी वाहन की नंबर प्लेट पर लिखा गया पहला अंक या अक्षर किसका द्योतक है? वाहन की नंबर प्लेट पर, जैसे कि नाम है आर जे से स्टार्ट है, तो आप सभी को पता है कि ये उस अंचलीय कार्यालय का कूट वाहन जहां वाहन पंजीकृत है उसका ये मतलब कि निर्देश देती है। प्रश्न संख्या हमारे पास में गुण पचास है, फ्यूल टैंक के वेंट होल के बंद होने पर क्या असर पड़ेगा? टंकी के अंदर कभी-कभी हवा भर जाती है और हवा वो रिलीज नहीं हो पाती और हवा फ्यूल की सप्लाई को बाधित करती है, इसलिए टंकी में एक हल्की सी क्या छिद्र रखा जाता है जिसे हम वेंट होल के नाम से जानते हैं, जिससे कि टंकी के अंदर बनने वाली जो गैसें हैं वो बाहर निकल जाए। तो यहाँ पर क्या होगा, इंजन स्टार्ट नहीं होगा अगर वेंट होल बंद हो जाता है। कई बार मेरे साथ में भी मोटरसाइकिल में ये हो जाता है। प्रज्वलन कुंडली यानी कि इग्निशन कॉइल जो होती है, प्रज्वलन कुंडली का काम क्या होता है? उच्च वोल्टेज को उत्पन्न करना। ये प्रज्वलन कुंडली जो है इसका अंग्रेजी में नाम है इग्निशन, इग्निशन कॉइल।
इग्निशन कॉइल। और इसका काम होता है पेट्रोल इंजन में ये लगी रहती है, पेट्रोल इंजन, पेट्रोल इंजन। और इसका काम होता है यहां पर उच्च वोल्टेज को उत्पन्न करना। आप सभी को पता है पेट्रोल जो इंजन होता है इसमें बैटरी होती है, बैटरी के बाद में आपके इग्निशन कॉइल होती है, इग्निशन कॉइल डिस्ट्रीब्यूटर से जुड़ी रहती है और डिस्ट्रीब्यूटर है वो स्पार्क प्लग से जुड़ा रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर स्पार्क प्लग, प्लग इस प्रकार से काम करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका जवाब सही हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको पचास परसेंट करवाने का प्रयास किया है और मैंने कोशिश की है हर पर्सन की भाषा आपको समझ में आए, उसका आंसर जो भी निकला हो उसका मैंने रीजन आपको बताया है। तो जो भी साथी इस क्लास को देख रहे हैं, इस क्लास को आप लाइक और शेयर कर सकते हैं अगर पसंद आई है क्लास तो, वरना कोई बात नहीं, कोई समस्या नहीं है। साथियों यहां पर मैं बताना चाहूंगा, अगर आप इस क्लास की पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारा जो यूट्यूब चैनल है इसकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक जो टेलीग्राम चैनल है, Whatsapp Group है, इसका लिंक दिया गया है, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं ताकि क्लास का तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए और जो बेस्ट नोट्स हम शेयर करते हैं वो भी आपको यहां पर मिल जाए। तो साथियों अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।